Hello students, this is video number 13 of rotational motion और इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे CONSERVATION OF ANGULAR MOMENTUM, जो लास्ट वीडियो में मैंने जस्ट स्टार्ट किया था। आपको कुछ बेसिक इलस्ट्रेशंस दी थी मैंने डे टू डे लाइफ की, रियल लाइफ की, प्रैक्टिकली कैसे कैसे हम uh, इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं ANGULAR MOMENTUM को अपने अपने अराउंड। अब हम कुछ बेसिक एग्जांपल्स करेंगे इसकी, कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे जिससे इसकी और हम अपने अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करेंगे। इसका फर्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं। This is the question, this is a very simple question. इसको ये तो हम डिस्कस भी कर चुके हैं जो यहाँ पे मैंने लिखा है ये। A girl with a stretched arms, अपनी आर्म्स को स्ट्रेच करके रोटेट कर रही है एक अबाउट फिक्स एक्सिस के, ठीक है, एक रोटेट कर रही है अबाउट फिक्स्ड एक्सिस। उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया उस समय हमें कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, उसने दिया हुआ है कि वो 40 केजी मीटर स्क्वायर है। जब उसने अपनी आर्म्स को फोल्ड करके अपनी अपने बिल्कुल सेंटर में अपनी नोज़ के साथ टच कर दिया मान लो, ठीक है, तो तो जब उसने आर्म्स को अपनी फोल्ड कर दिया तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, ये हमें मालूम है। और वैल्यू गिवन है इस बार कितनी है, 20 केजी मीटर स्क्वायर है। बताओ कि अब उसके ओमेगा की वैल्यू क्या होगी। पहला उसका ओमेगा कितना था 10, अब उसका ओमेगा क्या होगा, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आधा हो गया तो ओमेगा डबल हो जाएगा। ये डायरेक्ट देख के आप आंसर बता सकते हो, बट मैं आपको थोड़ा अच्छे से करके बताऊंगा कि हमने कैसे इस इसको अप्रोच क्या करना है, हमारी अप्रोच क्या होगी ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए। This is very very simple question, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें कैसे हम करेंगे इसको आप देख लो ज़रा। सबसे पहली चीज़ हम यहाँ लिखेंगे कि I one किसके इक्वल है। हमें मालूम है कि आई ओमेगा कांस्टेंट रहता है, इसका मतलब क्या हुआ कि I one omega one is equal to I two omega two. I one मतलब पुरानी कंडीशन में क्या था 40, ओमेगा कितना था 10, आई टू कितना है 20, ओमेगा टू कितना होगा, ओमेगा टू कितना होगा मुझे कैलकुलेट करना है। Omega two comes out to be, इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता कुछ भी, 400 upon twenty equal to 20 radians per second. मैंने आपको देख के ही बता दिया था कि इसका आंसर ये आएगा, आपको भी देख के करना आना चाहिए। आपको सीधा सीधा समझ आ गया कि भाई जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया आधा हो जाएगा तो जो एंगुलर वेलोसिटी है वो डबल हो जाएगी, मतलब वो तेज़ी से घूमने लगेगा वो टेबल जिसके ऊपर वो खड़ी है, फॉर एग्जांपल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इसको ज़रा अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे हम हम इसको कि यहाँ पे एक डिस्क है, एक डिस्क है जो पहले रेस्ट पे है, ठीक है, लिख लो initially at rest, this is at rest, disc is at rest, यहाँ पे सिर्फ लिख के रखो, आप अच्छे से लिखो इसको। The disc, तो डिस्क जो है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको गिवन है 10 के जी मीटर स्क्वायर, उसका रेडियस आपको गिवन है कितना 1 मीटर। एक पर्सन उसके जैसे इस एक पर्सन उसके ऊपर खड़ा है, या बनाने के लिए खड़ा मैं दिखा नहीं सकता था, मैंने ऐसे करके दिखाया। आपको ये भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई मैन वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं होती, आप इधर बस एक डॉट डाल दो, ठीक है। हमारे लिए ये जो मैन है ये जस्ट एक पॉइंट मास है, तो इसलिए आप पॉइंट भी बनाओगे और उसका लिखोगे फोर्टी के जी मास है, that is enough for me. और इस मैन ने यहाँ पे जंप कर दिया बाहर की तरफ, कितने, टेन मीटर पर सेकेंड से। तो आप, आप खुद फील कर सकते हो कि एक रोटेटिंग टेबल के ऊपर अगर आप खड़े हो और आप वहाँ से जंप करते हो तो क्या टेबल घूमने लगेगा या नहीं घूमनेगा? तो घूमेगा। जो टेबल जब घूमेगा तो बताओ वो कितनी वेलोसिटी के साथ घूमेगा, ये हमने कैलकुलेट करना है। तो ये कैलकुलेट करने से पहले समझ लो इसमें कि इसमें इनिशियली जो नेट, सॉरी, इस पे जो नेट टॉर्क है अप्लाई हो रहा है यहाँ पे about the axis, this is equal to zero है। इस पे नेट टॉर्क जो लग रहा है वो यहाँ पे क्या है, जीरो है। तो अगर नेट टॉर्क यहाँ पे जीरो है इस पूरे सिस्टम का, तो इसलिए यहाँ पे हम ANGULAR MOMENTUM को कंजर्व कर सकते हैं। जब हम ANGULAR MOMENTUM को यहाँ पे कंजर्व करेंगे, हम जब यहाँ पे ANGULAR MOMENTUM को कंजर्व करेंगे, ठीक है, तो आपने समझना है इसको, ANGULAR MOMENTUM यहाँ पे initial angular momentum is equal to final angular momentum. तो कैसे लिखेंगे, initial angular momentum is equal to final angular momentum as tau net is equal to zero. आप अच्छे से लिखोगे। टाउ नेट लगेगा ही कैसे, जैसे इसका एम जी है ना, अगर यहाँ पे दो फोर्सेज हैं, ये एम जी इस पे लगाता है तो इस पे नॉर्मल रिएक्शन लगती है डिस्क की वजह से, ठीक है, तो दोनों फोर्सेज इक्वल एंड ऑपोजिट हैं। उनका जब टॉर्क आप इसके अबाउट निकालोगे तो वो नेट टॉर्क किसके बराबर आएगा, जीरो के। तो नेट टॉर्क इस सिस्टम के ऊपर जीरो है, इसलिए, इसलिए L I is equal to L F है। एल आई कितना है, इनिशियली सारा सिस्टम जो है वो रेस्ट पे पड़ा है, मैन जो है वो भी रेस्ट पे है, जो आपका, अम, जो आपका जो रोटेटिंग डिस्क है वो भी रेस्ट पे है, इसलिए initial, initial momentum is equal to क्या होगा, initial angular momentum is equal to zero plus zero. ये जीरो प्लस जीरो मैंने दो बार क्यों लिखा, क्योंकि एक लिखा मैंने डिस्क के लिए और दूसरा लिखा मैंने मैन के लिए। लेकिन फाइनल मोमेंटम जब दोनों का लिखूंगा, आप जरा समझना, अब मैं ये मान के चल रहा हूं कि ये जो डिस्क है ये रोटेट करेगी इस डायरेक्शन में, आप ध्यान देना डायरेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे क्वेश्चंस के अंदर। अगर, अगर ये रोटेट करेगी विद this angular, uh, velocity, आप ध्यान देना प्लीज, बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूं आपको बार बार। अगर इस डायरेक्शन में अगर ये रोटेट करेगी ओमेगा के साथ, तो आपने एक बात समझनी है कि जब इस, इस डायरेक्शन में रोटेट करेगी तो, तो इसका, इसका ANGULAR MOMENTUM क्या आएगा, इसका ANGULAR MOMENTUM आएगा आई ओमेगा। तो आई ओमेगा देखना मैं लिख रहा हूं, आई तो दिया हुआ है इस डिस्क का, डिस्क का आई दिया हुआ टेन, तो टेन इंटू ओमेगा आ गया ये। लेकिन अब बाहर की तरफ कि अंदर की तरफ, आप समझना प्लीज, जो ओमेगा की डायरेक्शन आई ओमेगा के केस में जो ओमेगा की डायरेक्शन होगी वही आई ओमेगा की डायरेक्शन होगी, because I has got no direction, I is a scalar quantity, इसलिए आई ओमेगा के केस में आपकी जो ओमेगा की डायरेक्शन है वही इसकी डायरेक्शन होगी। ओमेगा की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं देखना, ओमेगा की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं देखना, ये देखो, सिर्फ ये करना है आपने, curl, curl your fingers in the direction of omega, कर ली मैंने, ये देखो, ठीक है। थंब कहाँ है, ऊपर की तरफ, आपको इसीलिए दिखाई नहीं दे रहा, ये देखो, ठीक है, ऊपर की तरफ, यानी कि, यानी कि आंसर क्या आएगा, डॉट।
तो इसलिए डॉट आएगा, ऊपर की तरफ हम डॉट डाल दिया। तो ये डॉट और क्रॉस बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इस बात को हमने समझना है। ये जैसे मैंने डॉट डाला फिर मैंने प्लस लिखना है, प्लस लिखना है। अब किसका ANGULAR MOMENTUM, इस पॉइंट मास का, ये जो मास है यहाँ पे एक बंदा खड़ा है जो, उसको पॉइंट मास ही मान के चलना है हमेशा, याद रखना है आपने, ठीक है। तो पॉइंट मास यहाँ से जब जंप करेगा उसकी वेलोसिटी कितनी है यहाँ पे, ये हमें मालूम है कि जब ऐसे करते हैं तो हम इसको कैसे निकालते थे, एम वी आर का फॉर्मूला लगाते थे। एम वी आर का, एम कितना है 40, ध्यान देना प्लीज। Are कहाँ है, आर देखो कहाँ है, आर ये है, आर की डायरेक्शन ये है, ठीक है, आर की डायरेक्शन ये है, इसको बाहर की तरफ इधर बना लो, ये आर आ गया आपका। ये समझना है आपने कि ये आर वेक्टर है आपका, प्लीज समझना है इन बातों को, ठीक है। आर इधर आया, ये वेलोसिटी की डायरेक्शन इधर है, नीचे की तरफ आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। एम वी आर जब मैंने किया तो एम वी, वी कितना 10, आर कितना, एम वी आर कितना 1, ठीक है। एम वी आर तो मैंने लिख दिया, और वो आर कौन सा लेना होता है जो परपेंडिकुलर है वो तो है ही परपेंडिकुलर इसके, तो उसमें कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। तो ये, अ, 40 इंटू, अब ये डायरेक्शन कैसी आएगी, डायरेक्शन इसकी क्रॉस आएगी। मैं दोबारा तुम्हें करके बता रहा हूँ, लेकिन बार बार नहीं करके मैं बताऊंगा आपको। ये डायरेक्शन फाइंड करनी आनी चाहिए। एम वी आर की डायरेक्शन फाइंड करते टाइम आपको मालूम, मैंने सिखाया पूरा पिछली, पिछली वीडियो में आपको कि डायरेक्शन फाइंड करते टाइम अपनी, अपनी फिंगर्स को अलाइन करो। किसके पॉइंट मास के केस में अलग फंडा है, आई ओमेगा के केस में अलग फंडा है। आई ओमेगा के केस में ईजियर फंडा है। ईजियर फंडा क्या है, ईजियर फंडा सिंपल इतना है कि ओमेगा की डायरेक्शन और, और ANGULAR MOMENTUM की डायरेक्शन सेम होगी, इसलिए वो बड़ा इजीली ओमेगा की डायरेक्शन मैंने आपको बताई कैसे निकाली। Curl your fingers in the direction of the omega, और आपको थंब आपकी डायरेक्शन बता देगा किसकी, ओमेगा की, और ओमेगा की डायरेक्शन ही आपकी किसकी डायरेक्शन होगी, ANGULAR MOMENTUM की, क्योंकि आप इसको एक स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर रहे हो। जब भी स्केलर क्वांटिटी को वेक्टर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करो तो आंसर एक वेक्टर क्वांटिटी आती है और वहां पे वो डॉट आ गया। फाइन, इतनी हमें समझ आ गया। फिर हम आगे बढ़े तो आगे हमने देखा forty into ten into one, तो forty into ten into one ये आ गया आपका क्या, ये क्या आया, ये आया M V R sine theta. Sine theta तो 90 है, तो इसलिए sine theta 90, sine 90 equal to 1 होता है, तो इसलिए दिखाई नहीं दे रहा। फाइन, वो भी समझ आ गया। लेकिन डायरेक्शन की बात करें, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट होती है, आर क्रॉस, आर क्रॉस वी होता है, आर क्रॉस एम वी होता है, रादर आर क्रॉस, अ, पी होता है, तो पी की डायरेक्शन और, अ, वी की डायरेक्शन बिल्कुल सेम होती है। यही आपके, यही आपके ANGULAR MOMENTUM की डायरेक्शन है। This is the direction of linear momentum, ये लीनियर मोमेंटम की डायरेक्शन है जो यहाँ पे ये डायरेक्शन दिखाई दे रही है, इसलिए आर क्रॉस पी। तो क्रॉस पी में आपने पी को टेंशन लेनी नहीं है, आपने डायरेक्शन आर और वी की भी देख सकते हो, एक ही बात हो गई वो। तो देखो कैसे, देखो कैसे, ये देखो फिंगर्स को कहाँ अलाइन किया, फिंगर्स को कहाँ की तरफ अलाइन किया, आर की तरफ, देख रहे हो आप, ठीक है, कि इस तरह से कि आपकी फिंगर्स कर्ल किसकी तरफ कर रही हैं, किसकी तरफ कर रही हैं, वी वेक्टर की तरफ। तो थंब कहाँ आ रहा है, आपको दिखाई दे रहा है अंदर की तरफ, ये देखो इधर की तरफ, तो इधर की तरफ, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ क्रॉस। यही सीखने वाली बातें हैं। इसका आंसर क्या आया, क्रॉस। क्रॉस आने का मतलब हुआ, क्रॉस आने का मतलब हुआ, अब आप इसको ऐसे लिख सकते हो, देखो एल एफ इक्वल टू पता क्या लिखोगे जब भी क्रॉस आएगा, एल एफ इक्वल टू लिख दोगे ten omega minus forty, four hundred, sorry minus four hundred, minus लिख दिया। डॉट वाले को हमने पॉजिटिव मान लिया, क्रॉस वाले को हमने नेगेटिव मान लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जैसे ही हमने निकाला तो अब आपका आंसर ओमेगा का क्या आएगा, ओमेगा इक्वल टू डायरेक्ट हमें दिखाई दे रहा है, ओमेगा इक्वल टू कितना आएगा, यस ओमेगा इक्वल टू कितना आ जाएगा, ओमेगा इक्वल टू आ जाएगा आपका, यस ओमेगा इक्वल टू टेन आ जाएगा, नहीं फोर्टी आ जाएगा, omega equal to forty radians per second. और जो डायरेक्शन आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, वही डायरेक्शन रहेगी, वही डायरेक्शन। इस बात को आपने अंडरस्टैंड करना है। फोर्टी रेडियंस पर सेकेंड इसका आंसर आया। ये इस तरह से आपने ये क्वेश्चंस करने हैं। अब ये बहुत से क्वेश्चन मैं इस तरह के सेम सेम क्वेश्चन इसी तरह की वैरायटी आपको करवाने वाला हूँ। डिस्क के ऊपर बंदा खड़ा है, ठीक है, इस तरह की बड़ी चीज़ें हम करने वाले हैं। अभी मैं आपको समझाऊंगा किस तरह से, बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है इसके और सब सिंपल है, लेकिन आप अपने, अ, बिल्कुल, अ, keep your eyes, ear, brain open, सब कुछ ओपन रखो, keep your minds open rather, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से अंडरस्टैंड करना है आपने एक एक बात को जो मैं आपसे बात कर रहा हूं। अभी ओमेगा की वैल्यू कितनी आई आपकी, फोर्टी रेडियंस पर सेकेंड, और माइनस साइन क्यों आया, डायरेक्शंस का रोल देखो कितना है। ये सब आपको अगर एक एक छोटी छोटी बातें नहीं आती होंगी तो फिर ये क्वेश्चन नहीं हो सकते, फिर ये क्वेश्चन नहीं हो सकते। इसलिए एक एक बात को अच्छे से अंडरस्टैंड करना है, कोई छोटा सा भी आंसर में गड़बड़ नहीं आनी चाहिए आपके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लगभग सेम प्रॉब्लम है, थोड़ी वैल्यूज़ चेंज हैं और पहले वो रेस्ट पे थी डिस्क, इस बार वो रेस्ट पे नहीं है, ठीक है, रेस्ट पे नहीं है, इस डायरेक्शन में मूव कर रही है। अब हमें इसका फाइंड करना है कि किस तरह से, अ, अ, मतलब अभी उसकी ड-, ड-, अभी उसकी रोटेशन क्या स्पीड है, ओमेगा की वैल्यू क्या है, टू रेडियंस पर सेकेंड। जब ये पर्सन जंप कर जाएगा, देखो मैंने पर्सन नहीं बनाया, मैं खाम का टाइम वेस्ट नहीं करता चीज़ों में, जब उसको मानना ही पॉइंट मास है तो पॉइंट बना के काम चला लो, क्यों बनाने हैं पर्सन, ठीक है। वो फो-, फोटोग्राफ बनाए होते हैं बुक्स वालों ने, वो पर्सन बना के दिखा देगा, तो हमें तो ना पर्सन बनाने में टाइम वेस्ट करते रहना है। हमने मार लिया पॉइंट है वो, पिछली बार पर्सन बना के क्या कर लिया हमने, रादर और ड-, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग में डिफिकल्टी आती है, ये ज़्यादा ईजी लगता है देखने में, तो इसलिए I recommend कि इस तरह से किया करो, ठीक है, इस तरह से करो, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अब देखो अब क्या करेंगे हम, डिफरेंस कुछ नहीं है, हमें पहला ओमेगा दिया हुआ है तो पहले एक इनिशियल ANGULAR MOMENTUM निकाल लेते हैं, इनिशियल ANGULAR MOMENTUM. तो इसका इनिशियल ANGULAR MOMENTUM कितना है, आओ देखें। इनिशियल ANGULAR MOMENTUM आपको पता चल गया कि, अ, ट्वेंटी इंटू, देखो ट्वेंटी ओमेगा, ट्वेंटी इंटू टू, समझ आ गया हमें, ट्वेंटी इंटू टू, Twenty into two direction आनी चाहिए आपको, मैंने बताया आपको twenty into two initial angular momentum. पिछली बार जीरो क्यों था? क्योंकि रेस्ट पे था। प्लस पर्सन भी है, ये वाला पॉइंट मास, इसका भी बताओ भाई, इस, इस पॉइंट मास का पहले बताओ कि इसका आई कितना होता है। इसका आई बड़ा सिंपल होता है, इसका आई कितना बर-, अभी ये रोटेट कर रहा है ना ओमेगा के साथ, अभी जंप नहीं किया इसने इनिशियली, जंप करने के जैसे ही जंप करेगा उसके बाद क्या, क्या हालत होगी इसकी, वो हमने डिस्कस करनी है। तो ट्वेंटी इंटू टू आपको समझ आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसका क्या आएगा, फोर्टी इंटू वन स्क्वेयर, ये क्या लिखा मैंने, फोर्टी इंटू वन स्क्वेयर, ये आ गया आपके पॉइंट मास, यानी कि जो भी पर्सन यहाँ खड़ा है उसका, उसका आई, उसका I multiplied by, multiplied by omega, omega कितना है टू, ठीक है। इसकी डायरेक्शन भी ऑब्वियसली ओमेगा वाली, जब आप ओमेगा को कंसिडर कर रहे हो तो ये वाली, तो ये इसमें आपको इनिशियल ANGULAR MOMENTUM में कोई डिफिकल्टी नहीं आनी चाहिए समझने में, बड़ा सिंपल सी बात है। अब आती है बात फाइनल ANGULAR MOMENTUM की। फाइनल ANGULAR MOMENTUM देखो क्या लिखेंगे, फाइनल ANGULAR MOMENTUM देखो क्या लिखेंगे, फाइनल ANGULAR MOMENTUM देखो, फाइनल ANGULAR MOMENTUM में मैं लिखूंगा ट्वेंटी इंटू ओमेगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि ओमेगा चेंज हो गया ना, अब आप चेंज होगा इसके जंप करने के बाद, अब जंप करने के बाद ओमेगा चेंज हो गया। अब ये जो तुम-, तुमने नया ओमेगा लिया इसकी डायरेक्शन आप क्या लोगे, अब इसकी डायरेक्शन आपकी मर्जी, आप उसी डायरेक्शन में रखो या उल्टा बना दो, आप जो मर्जी डायरेक्शन ले सकते हो, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आपकी मर्जी है, आपका आंसर अपने आप पॉजिटिव नेगेटिव आना है अपने आप, तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आप ले लो यही सेम डायरेक्शन, ये ले लो, ये, ये ओमेगा होगा जो मैंने रेड में बनाया, ये ओमेगा होगा व्हेन क्या, after jumping, just after jumping, ठीक है। तो ये आ गया ट्वेंटी ओमेगा, ट्वेंटी ओमेगा आपको समझ आया, यस बिल्कुल आया। फिर इसका ये तो जंप कर गया, ये जंप कर गया कितनी वेलोसिटी के साथ, टेन के साथ। अब इसमें फॉर्मूला लगाएंगे एम we are वाला, जैसे पिछले क्वेश्चन में लगाया था, जैसे पिछले क्वेश्चन में लगाया था, इस बार भी, इस बार भी ये अंदर की तरफ ही आ रहा है तो प्लस आएगा, तो प्लस आएगा कितना, forty into ten into one, ये तो बिल्कुल जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में निकाला था बिल्कुल वैसा ही आया, twenty, forty into ten into one, ये सारे क्रॉस ये जरूर डाला करो, इसका मतलब सबको कोई किसी को नेगेटिव करने की जरूरत नहीं हुई, सबकी डायरेक्शन क्या है, सेम है। अब करो इक्वेट, करो इक्वेट, क्या बना मैं बताता हूँ आपको। इनिशियल मोमेंटम आपका क्या बना, forty, forty plus eighty one twenty, forty plus eighty one twenty, तो इनिशियल ANGULAR MOMENTUM कितना आया आपका, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी। तो पूरा यूनिट अगर लिखना है वो भी लिखो, मैं अभी नहीं लिख रहा, ठीक है। एल एफ किसके बराबर आया, एल एफ आया आपका four hundred plus twenty, four hundred plus twenty omega, and that is why when L I is equal to L F करोगे तो आपका आंसर आएगा ट्वेंटी ओमेगा इक्वल टू, करो आप, equal to minus three hundred eighty, two hundred eighty, sorry minus two hundred eighty, ठीक है, ओमेगा माइनस हुआ, माइनस का मतलब अभी आपको पता चल गया कि क्लॉकवाइज तुमने डायरेक्शन बनाई थी, इसका मतलब ये उल्टा घूमेगा, तो उल्टा घूमेगा तो इसलिए आंसर क्या आएगा, इसलिए आंसर आएगा टू, अ, कितना आया, अ, फोर्टीन, फोर्टीन, तो minus fourteen radians per second, minus fourteen radian per second. तो जब आपने minus fourteen radian per second लिखा तो आपको पता चल गया कि भाई ये जो डिस्क है ये इसी डायरेक्शन में नहीं घूमेगी, ये जब टू, टू की डायरेक्शन में पहले घूम रही थी, सॉरी टू स्पीड से घूम रही थी, टू एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही थी इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, लेकिन but after just, just after jumping of this person from the disc of this rotating disc, the speed will become, its angular velocity will become 14 radians per second anti clockwise, 14 radians per second anti clockwise, या आप बोल सकते हो डॉट, एंटी क्लॉकवाइज नहीं बोलना तो आपने डॉट बोलना है, डॉट से डायरेक्शन इसकी, फिजिक्स में डॉट और क्रॉस से बात करते हैं, लेकिन क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज से भी समझना कोई गलत नहीं है। ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। एक डिस्क है जो घूम रही है विद एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, उसका रेडियस are है, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई है, एक मास है पॉइंट मास एम, वो जस्ट इसके साथ आके स्टिक कर गया समहाउ, समहाउ, वो नहीं आपने सोचना कैसे आया कैसे आया, उसकी वेलोसिटी भी गिवन नहीं है, मतलब वो पहले भी रेस्ट पे था बाद में भी रेस्ट पे है, मतलब जब इसके ऊपर आया तो मतलब उसकी वो किसी वेलोसिटी को लेके नहीं आया, ये अंडरस्टैंड करना जरा, वो जस्ट इसके साथ स्टिक कर गया, किसके साथ, इस, अ, मतलब कोई ऐसे उड़ता हुआ कोई चीज़ थी, मतलब मान लो कोई ऐसे च-, चल रहा था और वो जाके इसके ऊपर बैठ गया, इसके ऊपर कुछ जाके, ठीक है, जस्ट it, it just sticks, ठीक है। तो जैसे ही करेगा तो अब इसकी नई वेलोसिटी क्या होगी ये हमें पता लगाना है, ठीक है। इसमें भी इनिशियल और फाइनल मोमेंटम निकालो। इनिशियल मोमेंटम बहुत आसान है, आई ओमेगा, कोई पंगा ही नहीं है, आई ओमेगा क्रॉस आपको समझ आया, L F final momentum, final momentum क्या होगा भाई, फाइनल मोमेंटम देखो क्या होगा, मैं लिखता हूँ फाइनल मोमेंटम देखो क्या होगा। फाइनल मोमेंटम होगा आई ओमेगा वन, मतलब अब ये नई वेलोसिटी के साथ घूमेगा ना, अब ये नई वेलोसिटी के साथ घूमेगा, हमने मान लिया कि वो ओमेगा, कुछ भी मान लो यार, ओमेगा वन मान लो, चलो omega one, omega one I omega one plus, जब ये स्टिक कर जाएगा ये वाला मास इसके साथ इधर आ जाएगा ना, ठीक है, इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, एम आर स्क्वेयर, आपको पता है M R square omega, M R square में ओमेगा, इसका अपना मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना बन जाएगा, एम आर स्क्वेयर, और ओमेगा से मल्टीप्लाई कर देंगे, ओमेगा वन से, सॉरी, नई, नई एंगुलर एंगुलर वेलोसिटी के साथ। अब इक्वेट करो इसको तो ओमेगा वन की वैल्यू निकाल लो, omega one L I equal to L F करो, ठीक है। इसकी डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन भी क्या आएगी, सबकी, सबकी अंदर की तरफ है, सबकी, सबकी, ठीक है। तो कोई भी नेगेटिव करने की जरूरत नहीं है, इसलिए हमने जब L I equal to L F किया, when L I equal to L F किया तो क्या बना, I omega equal to I omega one plus M R square omega one, ठीक है। और यहाँ से हमें किसकी वैल्यू मिल गई, ओमेगा वन की, that comes out to be, that comes out to be I omega divided by एक मिनट, हाँ यहाँ से कॉमन ले लेंगे ना, I plus M R square common आ गया और वहाँ से हमारा आंसर आ गया I omega divided by I plus M R square. Simple question था, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें से, लेकिन मैं वैरायटी कवर करना चाहता हूँ, हर चीज़ में आपको कोई डिफिकल्टी ना आए। This is a disc which is which is at rest initially. A person A is standing on, uh, on its, uh, circumference, on its fence, and it suddenly catches a body which was already moving with a speed of v naught. When it catches that object, ये जो मास m है, when it catches its object, what will be the new angular velocity of the disc? उसकी डिस्क की क्या वेलोसिटी, मतलब आप सिंपल समझ लो कि एक बड़ी तेजी से कोई ऑब्जेक्ट आ रही थी we not, इसने कैच कर ली, ठीक है, इसने कैच कर ली और इसने कैच करने के बाद अब पूछा है तुम्हें कि अब इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या बन जाएगी। फाइन, जब ये इसको कैच करेगा, आप कोई भी इमेजिन कर लो इसकी कोई भी वेलोसिटी लो, हम ये मानते हैं पहले तो इनिशियली जीरो है, अब क्या बन जाएगी ओमेगा, एक मिनट, ओमेगा, ठीक है। अब इनिशियल ANGULAR MOMENTUM, ध्यान देना प्लीज, तीन बॉडीज हैं यहाँ, गलती नहीं कर जाना कहीं, ठीक है, तीन बॉडीज हैं, जीरो डिस्क रेस्ट पे है जीरो, ऑब्वियसली फिर मैन जो उसके ऊपर खड़ा है वो भी जीरो पे, प्लस लेकिन ये जीरो पे नहीं है इसके रिस्पेक्ट में, इस एक्सिस के रिस्पेक्ट में इसका भी, इसका भी आपने क्या निकालना है, इसका आपने निकाल लेना है कि ANGULAR MOMENTUM कितना आएगा, ठीक है। तो इसका जो ANGULAR MOMENTUM आएगा वो, अ, एम कितना आएगा, देखो M V naught into R, M V naught into R, M V naught into R, ठीक है, M V naught into R आ गया, ठीक है। अब डायरेक्शंस का ध्यान देना जरा, M V naught into R की डायरेक्शन क्या होगी, ठीक है, M V naught into R की डायरेक्शन क्या होगी, ये, ये, ये डायरेक्शन है आपकी किसकी, ये डायरेक्शन है आर वेक्टर की, ध्यान दो आर वेक्टर ऐसे ही बनाना है ना, ये this is the R vector. अब यहाँ बना लिया तुमने नीचे, और क्या नीचे बना लिया, ठीक है। Just before catching, just before catching and just after catching की हालत बतानी होती है आपने। जस्ट बिफोर कैचिंग आपका जो आर वेक्टर बना वो यही है, आर वेक्टर जब बना तो आपने इसको ये यहाँ फर्स्ट क्लास डॉट डाल दिया, ठीक है जी, समझ आ गया हमें। फिर, फिर क्या करना है, फिर हमने बोला एल एफ किसके बराबर होगा, एल एफ हम बोलते हैं, आ जाओ। अब जिस हिसाब से मैंने ओमेगा बनाया हुआ उस हिसाब से देखो, आई ओमेगा डॉट है, ठीक है जी। मैन, मैन का तुम्हें बहुत बार बता दिया, उसका मास एम ले लेना यार, मैस का मान, मैन का मास एम ले लेना, ठीक है। तो उसका आएगा एम आर स्क्वायर ओमेगा, तो ऑब्वियसली ये भी ओमेगा जब इन्वॉल्व हो गया तो ओमेगा की डायरेक्शन, फिर प्लस ये भी आके अब डिस्क के साथ ही चिपक जाना ये वाला मास, ठीक है। अब तो कैच कर लिया ना उसने, तो अब क्या बन जाएगा, एम आर स्क्वायर ओमेगा, ये लो भाई ये आ गया, ठीक है। तो अब उसकी भी एंगुलर वेलोसिटी कितनी हो चुकी है, ओमेगा, तो अब ओमेगा की टर्म्स में लिखेंगे उसको भी, ठीक है। तो पहले वो we not लेके आया था, अब यहाँ से क्या निकालना है आपने, ओमेगा की वैल्यू निकालनी है, L I into L I equal to L F करके। Nothing is difficult in it now, कुछ भी नहीं बचा इसके अंदर, ओमेगा कॉमन आ जाएगा नीचे से। ये देखो मैं लिख देता हूँ आपको ओमेगा की वैल्यू, बड़ा सिंपल है यार, ओमेगा इक्वल टू मैं बोलता हूँ, आप लिख लेना, ठीक है। ओमेगा इक्वल टू आएगा M V naught R divided by, divided by I plus M R square plus M R square, एक बार कैपिटल एम एक बार स्मॉल एम, कुछ नहीं है, ओमेगा नीचे वाली इक्वेशन से कॉमन निकलता है और इसीलिए हम फिर ओमेगा को सेपरेट करके वहां से डिवाइड कर लेंगे। This is very very simple calculation, nothing is there, nothing is there. ये भी लगभग सेम क्वेश्चन है लेकिन उससे उल्टा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर उसने अब ऑब्जेक्ट को अपने हाथ से फेंका है, पहले वो कैच की थी उसने, अब उसने अपने हाथ से एक ज़ोर से अपने हाथ में वही जो बॉल पकड़ी थी उसने उसको ज़ोर से फेंक दिया, अ, we not velocity के साथ। तो जब उसने we not velocity के साथ फेंका, now, a, calculate कि उसका जो एंगुलर वेलोसिटी होगी क्या होगी। पहले ये रेस्ट पे है, ये भी बता देता हूँ, दो चीज़ें मिस कर दी मैंने, एक रेस्ट पे है और इसका मास एम है, किसका, मैन का जो खड़ा है उसके ऊपर, ठीक है। अब now write it, क्या equations L I equal to क्या बनेगा, एल I equal to क्या बनेगा, जीरो, जीरो, एल I zero है, रेस्ट पे था ना, तीनों चीज़ें रेस्ट पे थी, कैपिटल एम भी, स्मॉल एम भी, स्मॉल एम किसके हाथ में था, कैपिटल एम के, ठीक है ना। तो डिस्क तो पहले से रेस्ट पे है तो इसलिए तीनों चीज़ें रेस्ट पे थी, इसे L, L I equal to क्या आ गया, जीरो। लेकिन एल एफ, एल एफ देखते जाओ, मैं लिखता हूँ आप समझना please. L F equal to लिख रहा हूँ आई ओमेगा, आई ओमेगा, अच्छा डायरेक्शन ले लो भाई ओमेगा की, आप, आप कुछ तो आपको चूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। इधर धक्का मारा लो कि भाई ये इधर आ गया मान लो, ये आपने ओमेगा की वैल्यू ये ले ली, ठीक है, ऐसा ले लो ध्यान से, ओमेगा की कोई भी डायरेक्शन आप एज्यूम कर सकते हो। और इसके अकॉर्डिंग अब आप क्या लो कि डायरेक्शन कैसी आई, डायरेक्शन आई बाहर की तरफ, इसलिए ये dot plus M R square omega plus M R square omega, ये भी बाई डॉट, प्लस ये क्या आएगा इसमें, M V, M V naught R, M V naught R. अब इसकी डायरेक्शन are बनाओ, यहां आर हमेशा इधर से, इधर से इधर, तो ये आ गया, कैसा आया, अंदर की तरफ क्रॉस आ गया, क्रॉस आ गया तो क्या समझ आया तुम्हें? क्रॉस आते ही क्या समझ आया, जल्दी बोलो। क्रॉस आते ही माइनस कर दो इसको, ये माइनस बनाओ, एम वी आर जो आएगा वो माइनस आएगा, ठीक है। जैसे ही माइनस आया तो मैं लिख रहा हूँ फिर से वैल्यू, आप देखना आपको समझ आया कि नहीं। मैंने एल एफ फिर से लिखने लगा हूँ, ठीक है, एल एफ फिर से लिखने लगा हूँ, एल एफ इक्वल टू लिख रहा हूँ I omega plus M R square omega minus M V naught R. और यहाँ से मैंने कहा भाई कि मुझे तो अब आ गया लिखना ओमेगा, ओमेगा इक्वल टू आ गया आपका M V naught R divided by I plus M R square. ये बना। ये आपकी मैंने इसमें जितनी भी डिस्क की प्रॉब्लम्स थी इस तरह की, ये लगभग मैंने सारी कवर कर दी। जितना जितना इसमें बताया जा सकता था वो आप सबको बता दिया। वैरायटी सारी मैंने कवर की हैं, आप एक दोबारा दोबारा रिवाइज करके देख लो जरा कॉपी पे जो जो लिखा होगा आपने, कि आपने हमने इसमें कोई खास कुछ छोड़ा ही नहीं है, ठीक है। तो हम कुछ और एक, एक दो क्वेश्चंस कुछ और तरह के करते हैं। देखो इस क्वेश्चन में क्या है, कोलिजन का क्वेश्चन है ये, लेकिन रोटेशनल मोशन के साथ लिंक करके। ये एक रॉड है जो हिंज्ड है जिस पॉइंट पे आपको दिखाई दे रही है, इसके साथ एक वन के जी की ऑब्जेक्ट ने टकराना है जिसकी वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड, और आपसे पूछा गया कि बताओ ये रॉड जो है इसका ओमेगा क्या होगा। ये आपको यहाँ कैलकुलेट करना है ओमेगा ऑफ this rod. आपने अच्छे से सुनना है जो मैं यहाँ पे ऑपरेट करूँगा, देखना ज़रा क्या करने लगा हूँ मैं, ठीक है। ANGULAR MOMENTUM कोलिजन में कंजर्व रहता है हमेशा हर टाइप ऑफ कोलिजन में, इसलिए ANGULAR MOMENTUM की सबसे पहली इक्वेशन लिखूंगा। और ANGULAR MOMENTUM की क्या इक्वेशन आएगी, initial angular momentum will be equal to initial angular, अभी हमने किया भी ANGULAR MOMENTUM की कहानी, अभी देखो मैं लिखता हूँ आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। इनिशियल ANGULAR MOMENTUM है, रॉड जो थी वो रेस्ट पे थी, ठीक है, वो रेस्ट पे है, बॉल आ रही है, इसलिए मतलब रॉड की अपनी एंगुलर वेलोसिटी ज़ीरो, सॉरी अपना ANGULAR MOMENTUM ज़ीरो, लेकिन इसका बॉल का तो आएगा ना, और बॉल का कितना आएगा वो आपको मालूम है, just before hitting, just before hitting उसका आएगा, आ, देखो one M V R R R, initial angular momentum मैंने लिख दिया, डॉट भी डाल दिया, आपको समझ आना चाहिए। फिंगर्स को अपने यहाँ से यहाँ घुमाना, राइट हैंड की, थंब कहाँ आएगा ऊपर की तरफ, अभी तक नहीं आता तो अब कुछ किया भी नहीं जा सकता। इक्वल टू, इक्वल टू क्या, रॉड का अब आ गया final angular momentum. Final angular momentum में हमने बोला कि भाई रॉड घूम गई भाई तुम्हारी कितनी, ओमेगा के साथ, ऐसे जैसे मैंने डायरेक्शन बनाई, जब ऐसे करके डायरेक्शन होगी तो ओमेगा की डायरेक्शन और angular momentum of this rod की डायरेक्शन सेम आएगी। मैंने लिख दी, मैंने लिख दी, मैंने लिख दी आप देखना इसका ये रॉड है ना, रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, M L square upon three, जब वो साइड से एंड से हिंज्ड होती है, तो M L square upon three omega, ठीक है जी, प्लस अब ये बॉल जो है ये, ये कोई रुकी थोड़ा है, ये टक्कर खाने के बाद हमने माना कि भाई उसी वेलोसिटी से आगे चल रही है, ठीक है, तो, अ, इसको टक्कर मारने के बाद वो भी चलती रही, अगर उ-, उल्टी गई होगी तो अपने आप डायरेक्शंस आ जाएंगे, आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो वन एम वी, अब नहीं मालूम ना वी, टक्कर खाने के बाद वेलोसिटी होगी टेन की जगह वी, ठीक है, इंटू आर, आर कितना, वही एक्सिस से अभी भी कितना three, just after hitting, just after hitting की बात हो रही है, तो थ्री, थ्री है इसका ये, ये आर की वैल्यू, ठीक है जी, इतना समझ आ गया। और ये दोनों भी क्या आए, ये डॉट्स ही आएंगे, क्योंकि वी की डायरेक्शन हमने वही रखी है टेन वाली, तो इसलिए ये तीनों डॉट्स आ गए, तो ये हमें एक डा-, एक समझ आ गई। दूसरी इक्वेशन मुझे चाहिए होगी यहाँ पे, क्योंकि वी और ओमेगा दोनों यहाँ पे अननोन है, और वो इक्वेशन मुझे कौन देगा, ये देगा। ये हमें इतनी बात समझ आनी चाहिए पहले। अब वो इक्वेशन कैसे लिखनी है इसका जरा ध्यान देना, अब वो इक्वेशन कैसे लिखनी है उसको देखना। E इक्वल टू क्या होता है, पहले मैं वो फॉर्मूला यहाँ साइड पे लिख देता हूँ। E equal to V two minus V one upon U one minus U two, upon U one minus U two, बिल्कुल। We to, to कौन है यहाँ, रॉड, उसका वी कितना है, किधर टक्कर खाई उसने, इधर, बॉल इधर टकराई है, इधर टकराई है, तो इसका, इसकी वेलोसिटी, इस पॉइंट की वेलोसिटी क्या होती है, ये, ये, ये ऐसे जाएगा ना, ऐसे जाएगा, just before hit, just after hitting इसकी जो लीनियर वेलोसिटी लेनी है ना, वी यहाँ पे लीनियर वेलोसिटी है, ये तो घू-, ये वाला पॉइंट घूमा ओमेगा के साथ, ये तो हमने माना है, लेकिन उसकी लीनियर वेलोसिटी क्या आएगी यहाँ पे इस पॉइंट पे, तो वो कितनी, किसके इक्वल आएगी, आपको मालूम है क्या, क्या मालूम है आपको कि, अ, v is equal to omega R होता है, v is equal to omega R होता है, ये आपका we to है, आप समझना इन बातों को जरा प्लीज। तो ओमेगा इंटू थ्री, और किस पॉइंट का लेना है, जिस पॉइंट पे टकराया ना, अगर ये इधर टकराता ये बॉल तो यहां से लेना था, ये ओमेगा तो सेम है लेकिन we change हो जाता है ना, we same नहीं ना आएगा, क्योंकि इस वी के लिए आर इतना ही है, लेकिन ये जो वी है इसके लिए आर इतना है। आपने देखना है point of contact, point of contact ball कहां टकराई, तो उस पॉइंट का आपने we to लेना है, ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, इसलिए one by two equal to equation बनी, देखना प्लीज, इक्वेशन बनी omega into three, omega L, ठीक है, आर इसका कितना है, कितने रेडियस के साथ घूमेगा ये, ये वाला पॉइंट ये कितने रेडियस के साथ घूमेगा, थ्री रेडियस के साथ, तो इसलिए क्या आ गया three omega, three omega minus V one, minus V one ten, V one तो टेन है, माइनस we one क्या आ गया अरे sorry, V two minus V one, V one ten नहीं, टी वी वन है वी, और जो you one है वो टेन है और you to zero है क्योंकि रॉड पहले रेस्ट पे थी, रॉड पहले रेस्ट पे थी इसलिए you to zero है और यू, you one जो है, यू जो यू है ना वो, वो है कंडीशन वन यहाँ पे है आपकी बॉल, टू है यहाँ पे रॉड, यू है यहाँ पे, अ, कोलिजन से पहले की कहानी, वी है आपके कोलिजन के बाद की कहानी, ठीक है। तो ये दो इक्वेशंस बन गई हैं यहाँ पे, ठीक है, दो इक्वेशंस बनी हैं, सारे डॉट आए थे इसलिए कोई वहाँ पे कैंसिल करने की ज़रूरत नहीं है। ये दो इक्वेशंस दो अननोन्स हैं, इनको सॉल्व किया जा सकता है बड़े आराम से। जब आप ये इक्वेशन सॉल्व करोगे ना, ये आपकी जो ऊपर वाली इक्वेशन है वो बन जाएगी thirty omega plus three V equal to thirty, ठीक है, और दूसरी इक्वेशन बन जाएगी आपकी three V minus V equal to ten, ठीक है, minus we equal to ten, नहीं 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 नहीं, एक minute, minus V equal to five equal to five, ठीक है। ये इक्वेशन वन, इक्वेशन टू, इनको सॉल्व करो। मैं आपको बता देता हूँ ओमेगा की वैल्यू जो आएगी ना वो फिफ्टीन अपॉन थर्टीन आएगी रेडियंस पर सेकेंड। और एक बार आप ओमेगा निकाल लिया आपने तो वी बड़े मज़े से निकाल सकते हो, ठीक है। ये सॉल्व खुद करना है आपने, ठीक है, सॉल्व खुद करना है। मैं हिंट दे देता हूँ, इसको थ्री से डिवाइड कर देना ऊपर वाली इक्वेशन को, और इन दोनों को इक्वेशंस को ऐड कर देना, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन देखो ध्यान से, इस बार सिर्फ डिफरेंस क्या है पहले क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में, वैल्यूज़ को तो छोड़ दो, डिफरेंस है। टेक्निकली क्या डिफरेंस है कि ये बॉल जो है वह ऊपर स्ट्राइक करी यहाँ पे, जब यहाँ पे स्ट्राइक की और कितना ऊपर स्ट्राइक की है, वन मीटर ऊपर स्ट्राइक की है। सेम क्वेश्चन है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बिल्कुल वैसे ही करना है, मैं पूरा नहीं करवाऊंगा, ठीक है। मैं हिंट दे देता हूँ आपको कैसे करना है। जैसे इनिशियल, अ, फिर वही आ जाएगा, इ-, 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 सिर्फ यही है इसमें पिक्चर में, तो इनिशियल क्या आ जाएगा, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, इधर हिट किया ना, ये इधर हिट किया तो सॉरी इधर हिट किया तो ये कितनी दूर है यहाँ से, इतना ही दूर है बॉल, तो थ्री मीटर दूर है, तो इसलिए ये क्या आएगा थर्टी इक्वल टू, ठीक है, equal to three into M L square upon M L square upon upon three upon three omega, ठीक है, ये आ गया, प्लस, प्लस क्या, प्लस इसकी फाइनल, फाइनल ANGULAR MOMENTUM क्या आएगा, थ्री we, तो ये इसकी फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है, सॉल्व आप खुद करना। फिर उसके बाद सेकंड क्या आएगा, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ई का, ई इसमें मैंने दिया ही नहीं आपको, E equal to, E equal to one है, ठीक, ई इक्वल टू वन है, तो ई इक्वल टू वन है तो वन इक्वल टू क्या लिखोगे, one equal to V two, V two, V two interesting है, we to interesting आपने किस पार्टिकल का लेना है, मैंने आपको पहले भी बताया, जहां ये हिट किया ना ये वाला पार्टिकल, ये पार्टिकल सर्कुलर में घूमा, लेकिन मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूं, मैं इसमें इंटरेस्टेड हूं। इस बार we to ये आया, अब पिछली डायग्राम और इस डायग्राम को कंपेयर करके देखना, we to इस बार ये आया, इस बार we to ये आया, और यहां पे we to जो आया वो किसके इक्वल आया, ओमेगा इंटू थ्री, ये ध्यान रखना, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पे, ठीक है। Omega into three minus V one, minus V one तो वी वन ही है, वी है, अपॉन टेन, सेम वही आया पिछली बार की तरह, और कुछ नहीं, ये थोड़ी सी चेंजेस के साथ इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करो एंड गेट द रिजल्ट, ठीक है। इसको कोई सॉल्व करना मुश्किल नहीं है, इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसमें आपको कोई बात डिफिकल्ट लगे, इसको अच्छे से सॉल्व करो। Thank you very much.